तो डियर, क्या आपको पता है कि इस बार यूपी में डी फार्मा कॉलेजेस में डायरेक्ट एडमिशन नहीं हो रहा है और काउंसलिंग भी नहीं हो रही है? जैसा कि कुछ मेरे पास मैसेजेस हैं, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे कि सर डी फार्मा वालों की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी या कब से होगी, घर वाले जीने नहीं दे रहे हैं। अभी भी डी फार्मा की काउंसलिंग स्टार्ट हुई है, एंट्रेंस एग्जाम हो गया है, रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया है। अगेन दूसरा कमेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं, हाय सर, यानी मैसेज है, हम बिहार से हैं, जीकप का फॉर्म नहीं भरे थे, हमको Diploma in pharmacy में एडमिशन लेना है, Ashoka institute of technology Varanasi, और मैं इंस्टीट्यूट का नाम ले रहा हूँ, हालांकि ये पेड प्रमोशन नहीं है, ठीक है, बेहतर इंस्टीट्यूट है, आप जा सकते हैं जाना चाहे तो। कॉलेज वाले बोल रहे हैं कि काउंसलिंग से होगा, हम क्या करें, कैसे होगा एडमिशन मेरा, क्योंकि डायरेक्ट एडमिशन इस बार यूपी में नहीं हो रहा है। ठीक है डियर, तो करना क्या है आपको कि जितने भी स्टूडेंट डायरेक्ट एडमिशन के प्लान में है यूपी में, इस बार आपको डायरेक्ट कॉलेजेस में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि पहले ही ये बोर्ड जो है डिक्लेयर कर चुका है या जो है एंट्रेंस एग्जाम कमेटी डिक्लेयर कर चुकी है कि इस बार डायरेक्ट एडमिशन नहीं होगा, आपको एंट्रेंस एग्जाम में बैठना पड़ेगा, अगेन आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, फिर आपका जो है कि एडमिशन होगा डी फार्मा कॉलेजेस में यूपी में। और इसी पर कहीं ना कहीं काफ़ी विवाद चल रहा है, काफ़ी कॉलेज जो है ब्लैकलिस्ट किए गए हैं यूपी में, एनओसी उनकी कैंसिल कर दी गई है, रद्द कर दी गई है। इस पे जो है पिछली वीडियो में भी हम आपको बताए थे, थोड़ा वेट कीजिए। और यदि आप डी फार्मा में डायरेक्ट एडमिशन चाहते हैं तो किसी दूसरे स्टेट में जा सकते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं जो सेल्फ अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती हो और डायरेक्ट एडमिशन लेती हो। लेकिन बीटी यूपी से एफिलिएटेड किसी भी कॉलेज में शायद से शायद मेरा रिकमेंडेशन आपको नहीं रहेगा कि डायरेक्ट जाकर के एडमिशन ले, क्योंकि पहले ही सारा चीज़ें क्लियर हो गया और इस प्रकार से काफ़ी आप सबके कमेंट आ रहे हैं। और हम बात करें कि भाई काउंसलिंग कब से होगी, तो थोड़ा वेट कीजिए, जैसा कि पिछली वीडियो में हम बताए थे कि अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, जब आएगा तो Udit Academy यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सबको बताया जाएगा। और फिर से ध्यान रहे कि यूपी में इस बार किसी भी कॉलेजेस में जो कि बीटी यूपी से संबंध रखता है, आप डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते हो। जब भी होगा काउंसलिंग के थ्रू ही एडमिशन होगा, यदि एंट्रेंस एग्जाम दिए हो तो। ठीक है डियर, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।